आगरा के सर्वाधिक लोकप्रिय चैनल सी न्यूज के ऐप को आज ही गूगल प्ले स्टोर से डाउनलोड करें। सी न्यूज चैनल के यूट्यूब चैनल को भी सब्सक्राइब करें और हाँ, बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें।
आवास विकास सैक्टर 11 के पार्क में चल रही श्रीमद् भागवत कथा के तीसरे दिन मंगलवार को भगवान कपिल, ध्रुव और भक्त प्रहलाद के चित्र की कथा का वर्णन किया गया, जिसमें शहर के अलग अलग जगह से आए भक्तों ने श्रीमद् भागवत कथा में भाग लेकर धर्म लाभ उठाया।
आवास विकास सैक्टर 11 के पास में विश्व कल्याण मिशन ट्रस्ट की ओर से श्रीमद् भागवत कथा का आयोजन किया जा रहा है। विश्व कल्याण मिशन ट्रस्ट के राष्ट्रीय कोषाध्यक्ष मुरारी लाल गोयल ने बताया कि श्रीमद् भागवत कथा के दूसरे दिन मंगलवार को भगवान कपिल और माता देवहूति का वर्णन किया।
कि 2 जनवरी 2022 से 8 जनवरी 2022 तक आवास विकास सेक्टर के सेक्टर 11 में टोरंटो ऑफिस के सामने जनकपुरी के ग्राउंड में एक भव्य और एक दिव्य धार्मिक आयोजन श्रीमद् भागवत कथा ज्ञान यज्ञ का, जिसको कि राष्ट्रीय संत पूज्य श्री चिन्मयानंद बापू जी के मुखारबिंद से।
आगरा इकाई द्वारा जो 2 जनवरी से भागवत कथा का शुभारंभ हुआ है, संत श्री चिन्मयानंद बापू जी के आगमन पर, नव वर्ष के आगमन पर आज यहाँ सेक्टर 11 में बोदला रोड पर कथा का श्रवण कराया जा रहा है, जिसमें आज का चरित्र सुनाया गया।
श्रीमद् भागवत कथा के दौरान संत चिन्मयानंद बापू ने भागवत के महात्म्य का किया वर्णन। सेक्टर 11 में हो रही भागवत कथा के दौरान युवा भी बढ़ चढ़ कर हिस्सा ले रहे थे।
कि हमारे आवास विकास में बापू चिन्मयानंद जी की जो भागवत कथा का आयोजन हो रहा है और हजारों की संख्या में कोरोना काल है, उसके बावजूद लोग उसका पालन करते हुए भगवान के लिए रिस्क लेकर कथा सुनने के लिए आ रहे हैं।
जी, बहुत ही भव्य माहौल है यहाँ पर, भगवान की साक्षात कथा सुन रहे हैं और वो भी नए वर्ष के उपलक्ष्य में, तो ये हमारे बहुत ही हमारे लिए बहुत ही सौभाग्य की बात है।
विश्व कल्याण मिशन ट्रस्ट के राष्ट्रीय कोषाध्यक्ष मुरारी लाल गोयल ने बताया कि कथा के चौथे दिन 5 जनवरी बुधवार को दोपहर एक बजे से शाम 5 बजे तक कृष्ण जन्मोत्सव की कथा के साथ साथ सजीव झांकी के दर्शन भी होंगे। साथ ही सामाजिक सरोकार के अंतर्गत पर्यावरण संरक्षण का संदेश भी दिया जाएगा। सी न्यूज के लिए गोपाल शर्मा की रिपोर्ट।